Hello students, in today's class we are going to learn 7th standard geography lesson number 2, that is the sun, the moon and the earth. So previous lesson में हमने क्या पढ़ा सीज़न के बारे में। ओके, सो वहाँ पे हमने देखा सीज़न के बारे में। यहाँ हम ये तीनों सेलेस्टियल बॉडीज़ जो सन, मून, अर्थ है इसके बारे में पढ़ेंगे। और इन दोनों के बारे में आपने कब पढ़ा है? फिफ्थ स्टैंडर्ड में। जब आप फिफ्थ स्टैंडर्ड में थे Lesson नंबर 2 में आपने पढ़ा होगा सीज़न किस तरीके से अलग अलग चेंज होते हैं और किस तरीके से मून के फेजेस भी आपने देखा था। तो अगर आप भूल गए होंगे, आपको याद नहीं होगा, तो इस वीडियो के नीचे आपको कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों जगह पे मैं लिंक दे दूंगी फिफ्थ स्टैंडर्ड का आपका जो Lesson नंबर 2 है उसका Motion of the Earth, तो उसमें आप देखोगे तो एक बार आपको रिकॉल हो जाएगा जो आप भूल गए होंगे। तो ये आपको बहुत ईजी लगने लगेगा फिर ये लेसन, ठीक है। वैसे है ईजी बट एक बार वो देख लोगे तो आपको काफ़ी ईजी लगेगा। उसमें आपको सीज़न के बारे में भी पता चल जाएगा और मून के बारे में भी और अर्थ के बारे में भी काफ़ी पता चल जाएगा। अभी हम देखते हैं पहला पॉइंट यहाँ पे क्या है, The moon's motion. तो देखते हैं, like the earth the moon also has axial and orbital motion. तो जिस तरीके से आपको पता ही है अर्थ रोटेट भी करती है और क्या करती है वो अपने एक्सिस पे वो रोटेट भी करती है इस तरीके से, और सन के चारों तरफ रिवॉल्व भी करती है। बिल्कुल इसी तरीके से मून भी है। मून क्या करता है, मून ये है, मान लीजिए मून है, ये भी क्या करता है अपना खुद का भी रोटेट, खुद भी रोटेट कर रहा है, अपना भी चक्कर लगा रहा है, वो रोटेट कर रहा है और रोटेट करते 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 ये अर्थ को भी, ये अर्थ है उसको भी पूरा रिवॉल्व कर जाता है, उसका भी रिवोल्यूशन कंप्लीट कर लेता है, ठीक है। यही बिल्कुल, अ, कह सकते हैं कि अर्थ के ही नक्शे कदम पे वो भी चलता है। The moon, while rotating around itself, revolves around the earth and the earth revolves around the sun. मैंने आपको बताया कि मून रोटेट करते करते खुद को रिवॉल्व कर लेता है, अर्थ के चारों तरफ घूम लेता है पूरा, और अर्थ क्या करती है, सन के चारों तरफ चक्कर लगा लेती है। ये रहा आपका सन, ये रही आपकी अर्थ और ये रहा मून। मून क्या करेगा, ये खुद भी रोटेट होते होते रोटेट करते करते इसको करेगा, और अर्थ भी खुद को रोटेट करते करते ये रोटेट होते होते इसे भी रिवॉल्व, सन को रिवॉल्व कर लेगी। इस, इस तरीके से इन दोनों का चलता है। As a result, though the moon does not revolve around the sun independently, indirectly it makes revolution around the sun. वैसे तो ये डायरेक्टली मून हम देखें तो वो सन के चारों तरफ चक्कर थोड़ी लगाता है, वो तो अर्थ के चारों तरफ चक्कर लगा रहा है। लेकिन जब ये अर्थ के चारों तरफ चक्कर लगा हो रहा होता है तो ये इस तरह से ये जो अर्थ है ये क्या करती है, अर्थ तो सन के चारों तरफ चक्कर लगा रही है, तो जिस तरह से सन के चारों तरफ चक्कर लगा रही है ये मून भी उसके चारों तरफ घूम घूम के घूम घूम के क्या कर लेता है, पूरा सन के चारों तरफ चक्कर लगा लेता है, ठीक है, इनडायरेक्टली, क्योंकि वो तो अर्थ को चक्कर लगा रहा है चारों तरफ, लेकिन अर्थ क्या कर रही है, सन को चक्कर चारों तरफ से उस, उसकी परिक्रमा कर रही है। सो उसी तरीके से वो भी उसका पूरा रिवोल्यूशन वो भी कंप्लीट कर लेता है सन का। The time it takes to make one revolution around the earth and one rotation around itself is the same. और ये जो मून, मून यहाँ पे जो अपना वो रोटेट कर रहा है और ये जो अर्थ को रिवॉल्व कर रहा है, खुद भी रोटेट हो रहा है, मैंने बताया खुद भी रोटेट हो रहा है अपना घूमते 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 घूमते, जैसे टॉप्स किस तरीके से लट्टू जो होता है किस से घूमता है, ये भी खुद तरीके से इस तरीके से घूम रहा है और ये अर्थ को भी कर ले रहा है, लेकिन ये टाइम सेम है। अर्थ क्या करती है, ये अर्थ को अपना रोटेशन लगाने में, अपने चारों तरफ चक्कर लगाने में 24 घंटे लगते हैं, जो एक दिन लगता है, आपको पता है 24 घंटे में हमारा जो दिन रात होता है वो इसको अपना रोटेट करने में लगता है। और सन के चारों तरफ चक्कर लगाने में अर्थ को कितना टाइम लग जाता है, तो हमें हमने पढ़ा है 365 डेज लग जाता है इसको चक्कर लगाने में। लेकिन यहाँ पे मून का क्या हो रहा है, मून को यहाँ पे देखो आप, तो ये जो अर्थ का चक्कर लगा रहा है ये मून, वो सेम टाइम में 28 डेज में वो अपना भी चक्कर लगा ले रहा है और अर्थ का भी चक्कर लगा रहा है, सेम टाइम है। 28 डेज नहीं, पूरा 28 डेज नहीं है, 27 days 7 hours and 43 minutes इतना है, ठीक है। सो इसे कहीं कहीं पे 28 डेज बोल दिया जाता है, कभी कभी 27 डेज बोल दिया जाता है, बट आपको रखना है याद 27 days 7 hours and 43 minute में मून क्या करता है, अपने को भी रोटेट कर लेता है और अर्थ को भी आ, क्या कर लेता है, ये इस तरीके से घूम जाता है उसके। मतलब यहाँ पे क्या बोला गया है, the time it takes to make one revolution around the earth and one rotation around itself is the same. मतलब दोनों वो बराबर कर रहा है, खुद के चारों तरफ रोटेट भी उसी टाइम पे कर रहा है 28 दिन में, और जो अर्थ है उसको भी चारों तरफ से उतने ही टाइम में वो कंप्लीट कर रहा है अपना revolve revolution. That is why we constantly see one and same side of the moon. इसीलिए जब इस तरीके से अर्थ के चारों तरफ वो रोटेट कर रहा है, ठीक है, उसी टाइम में, उतने ही टाइम में वो कंप्लीट कर ले रहा है अपना रोटेशन भी और रिवोल्यूशन भी। इसीलिए हम मून का हमेशा सिर्फ एक ही फेस देखते हैं, एक साइड देखते हैं। अगर आप बॉल बॉल की तरह मून है, बॉल की तरह अर्थ भी है, तो आप देखोगे चारों तरफ से होता है, तो हम हमेशा एक ही साइड देखेंगे मून का, इसी साइड का, पीछे साइड का कभी नहीं देख पाएंगे, ना इस साइड का ना इस साइड का, कहीं का नहीं, बस एक साइड का देख पाएंगे, क्योंकि वो एक ही टाइम पे रोटेट करता हुआ आ रहा है और एक ही टाइम पे पूरा रिवॉल्व भी करते आ रहा है और हमें उसी टाइम पे इसका दोनों पूरा कंप्लीट हो जा रहा है। इसके लिए हम क्या उसका एक ही फेस देख पाते हैं, ठीक है। और दोनों का एंटी क्लॉकवाइज ही होता है, घूमते हैं, इसके लिए हमें एक ही दिखता है। तो इतना आपको याद रखना है कि मून का हमेशा एक ही फेस हमें दिखता है। अब यहाँ पे देखिए एक एक्टिविटी दी गई है, इसमें क्या करना है आपको, एक थ्री बच्चे मतलब थ्री स्टूडेंट को लेना है, एक को सन बनाना है, एक को अर्थ बनाना है, एक को मून बनाना है। और क्या करना है, सन को एक जगह पे खड़े रखना है, अर्थ को क्या करना है, जो अर्थ जो बच्चा अर्थ बना हुआ है उसको बोलना है किस तरह से खुद भी घूमो और ये जो बच्चा इधर है जो सन बना हुआ है इसके चारों तरफ भी घूमो। मून को भी बोला गया है जो तुम भी अपने चारों तरफ घूमो, इस तरह से रोटेट भी करो, और ये जो अर्थ है, इस जो अर्थ बना है, ये बच्चा जो अर्थ बना है उसके चारों तरफ भी मूव करो। तो ये आपको एक्टिविटी दी गई है करने के लिए कि किस तरीके से वो लोग घूमते हैं, ठीक है। सो आप समझ ही गए होंगे ये एक्टिविटी क्या है। अब ये जो एक्टिविटी दी गई है उसका ज्योग्राफिकल एक्सप्लेशन एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। The moon's orbit of the revolution is also elliptical as the of as that of the earth.
देखिए आपने पढ़ा है फिफ्थ स्टैंडर्ड में भी और सिक्स स्टैंडर्ड में भी कि जो मून, जो अर्थ है, अर्थ क्या करती है, ये मान लीजिए सन है तो सन के चारों तरफ वो इस तरीके से चक्कर नहीं लगाती, वो किस तरीके से चक्कर लगाती है, कुछ इस तरफ से चक्कर लगाती है, ठीक है, कुछ इस तरीके से चक्कर लगाती है, मतलब इलिप्टिकल, इसको क्या बोलते हैं, इलिप्टिकल, ठीक है। ये सर्कल नहीं है, सर्कुलर मोशन नहीं है, ये इलिप्टिकल मोशन है। बिल्कुल इसी तरीके से जो मून है, यहाँ पे जो मून है वो भी क्या करता है, ये अर्थ का बिल्कुल इसी तरीके से चक्कर लगाता है, कुछ इस तरीके से। मतलब ये अर्थ हुई, ये मून हुआ, मून किस तरह से चक्कर लगाएगा इसका, कुछ इस तरीके से, सर्कुलर मोशन, ऐसे एकदम गोल में नहीं, तो ये याद रखिए। Hence the distance of the moon from the earth is not the same. तो कैसे रहेगा सेम, इलिप्टिकल लगा रहा है, अगर इस तरीके से लगाता पूरा तो ये पूरा जो डायस होता है, ये पूरा जो डायमीटर होता है पूरा सेम होता, लेकिन ये जब आ, किस तरीके से लगा रहा है मून अर्थ का चक्कर, तो इस तरीके से, तो इस तरीके से कहाँ से सेम होगा, इस तरीके से अगर आप देखो तो यहाँ पे ज़्यादा हो जाएगा डिस्टेंस, यहाँ पे कम हो जाएगा, यहाँ पे भी कम रहेगा, यहाँ पे भी कम रहेगा, यहाँ पे बहुत ज़्यादा रहेगा। इस तरीके से यहाँ पे डिस्टेंस सेम नहीं होता अर्थ और मून के बीच में। अब यहाँ पे फिगर दिया गया है, उसके थ्रू देख लेते हैं। एवरीवेयर यहाँ पे उसका जब रिवॉल्व करता है अर्थ के चारों तरफ, तो उसका जो अपने ऑर्बिट पे, ये ऑर्बिट है ना, जो पाथ है, जो वे है, जो रोड है कह सकते हैं, उसको बोलते हैं ऑर्बिट। तो इसका ऑर्बिट जब इस तरीके से अर्थ के चारों तरफ रिवॉल्व कर रहा है, मतलब घूम रहा है ये मून, तो सेम नहीं रहता डिस्टेंस। कैसे नहीं रहता वो अभी आपको पता चल जाएगा। When it is the closest to the earth it is said to be in perigee and when it is at the farthest the position is called apogee. अब यहाँ पे मान लीजिए अर्थ है और यहाँ पे इस तरीके से मून कुछ चक्कर लगा रहा है उसका, ठीक है। तो ये देखिए जो अपोजी का मतलब क्या होता है, अपोजी का मतलब होता है हाईएस्ट पॉइंट, ये याद रखिए, अपोजी का मतलब हाईएस्ट पॉइंट। ये ऊंचे पे है, ऊंचे पे भी, ऊंचाई पे भी है थोड़ा सा, और किस तरीके से काफ़ी दूर पे है। डिस्टेंस भी देखिए यहाँ पे इसका कितना है, अर्थ से डिस्टेंस कितना है इसका, आप देख सकते हो वहाँ पे फोर लाख सेवन थाउजेंड है यहाँ पे, और इसका डिस्टेंस देखिए तो ओनली थ्री लाख फिफ्टी सिक्स थाउजेंड, तो हुआ ना कम, तो यहाँ पे इसका डिस्टेंस भी कम है। ओके, तो इसको क्या बोलेंगे, जब यहाँ पे कम है तो इसको बोलेंगे perigee, और जहाँ पे बहुत ज़्यादा है उसको बोलेंगे एपोजी, ठीक है। तो ये अर्थ का ऑर्बिट है, अर्थ इस तरह से ऑर्बिट करती है अपना, ये अर्थ का ऑर्बिट है मतलब। और जब देखो जब मून यहाँ पे बहुत पास में रहेगा इसके, तो क्या दिखता है, इसे बड़ा मून दिखता है, मतलब हम, हम अर्थ पे हैं, हम यहाँ पे हैं अगर, तो हमें ये बड़ा दिखेगा, और ये जब हम अगर यहाँ पे हैं तो हमें ये कैसा छोटा दिखेगा, ठीक है। तो ये जिस तरीके से ये बड़ा दिखता है तो इसे क्या बोलते हैं, सुपर मून भी बोलते हैं, ठीक है। जब इस तरीके से बड़ा मून दिखता है तो हम क्या बोलते हैं, सुपर मून, मतलब बड़ा सा।
तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से इनका डिस्टेंस जो है वो सेम नहीं होता। और अगर आप देखो तो बिल्कुल इसी तरीके से ये सन है, अगर आप इसे सन को देखो, इसे मान लीजिए सन है और ये अर्थ है, बिल्कुल इसी तरीके से तो इनका भी होता है। तभी हम देखते हैं जब सन के करीब अर्थ आती है तो गर्मी ज़्यादा बढ़ जाती है, दूर जाती है तो ठंडी बढ़ जाती है। इस तरीके से मतलब जो सीज़न अकर होते हैं, जो सीज़न चेंज होते हैं, कुछ इस तरीके से भी होते हैं। और एक फैक्टर और भी है, क्योंकि अर्थ हमारी इस तरीके से टिल्टेड है, तो जितना ज़्यादा पार्ट इसका सन का लाइट पड़ेगा इतना ज़्यादा ये धूप रहेगी यहाँ पे और दिन बड़ा होगा। ये सारी चीज़ें हमने पढ़ा हुआ है, तो मैं उसका लिंक दे दूँगी आपको, जो फिफ्थ फिफ्थ स्टैंडर्ड का आपका लेसन नंबर टू है, तो उसमें ये सारी चीज़ें हैं, तो आप उसे पढ़ लेना एक बार। अब बात करते हैं फेजेस के बारे में, phases of the moon. You have studied the phases of the moon, हमने बिल्कुल पढ़ा है फिफ्थ स्टैंडर्ड में। You know how it waxes from the new moon, new moon day, the full moon day and how it wanes from the full moon to the new moon day. तो आपने पढ़ा हुआ है किस तरीके से न्यू मून से फुल मून डे में चेंज होता है और किस तरीके से, यहाँ पे देख लीजिए, नहीं देखा है तो अभी देख लीजिए। मान लीजिए सनरेज है, ठीक है, सनरेज है और यहाँ पे मान लीजिए ये अर्थ है और अर्थ की लाइट पड़ रही है इस तरीके से, इस इस पार्ट में पड़ रहा है अर्थ के, तो यहाँ पे दिन है और यहाँ पे रात है। 24 घंटे में हमें पता है, तो अभी दिन का टाइम है और भी ये रात का टाइम। तो रात में जब होगा टाइम तो आपको चांद कुछ इस तरीके से दिखेगा, पूरा ब्लैक। क्यों दिखेगा पूरा ब्लैक? अर्थ की जो ये मून है बॉल की तरह है, बॉल के एक फेस पे यहाँ पे लाइट पड़ेगी और एक फेस पे तो पड़ेगा ही नहीं। तो हमें तो, हम तो यहाँ पे हैं, अर्थ पे हैं, हम अर्थ पे हैं, तो हमें तो यही पार्ट दिखेगा इसका ब्लैक वाला, तो हमें अर्थ कुछ इस तरीके से दिखेगा पूरा ब्लैक। अब जैसे ही ये मून, हमें पता है चक्कर काट रहा है ना अर्थ का, तो जैसे ये यहाँ से यहाँ बढ़ जाएगा, मून बढ़ गया यहाँ से, ठीक है, दूसरे दिन की बात हो रही है, दूसरे दिन ये बढ़ गया, तो क्या होगा दूसरे दिन पे थोड़ा सा ये क्या हुआ, हमें अर्थ पे आपको किस तरीके से दिखागा दिखेगा, यहाँ पे जो लाइट पड़ रही है यहाँ पे थोड़ी सी लाइट आपको यहाँ पे सन की अर्थ पे सॉरी मून पे पड़ती हुई दिखेगी, तो आपको मून कुछ इस तरीके से दिखेगा थोड़ा सा, क्योंकि अभी देखिए ये न्यू मून है, न्यू मून से फुल मून की तरफ ये बढ़ रहा है, तो इसमें क्या होता है तो पूरा फुल मून न्यू मून रहता है, बिल्कुल भी चांद नहीं था, मतलब ये कह सकते हैं अमावस की अमावस का चांद है, ठीक है, अमावस्या है इस टाइम पे। अब उसके बाद धीरे धीरे चांद निकलते जाता है ना, तो फिर इस तरीके से बढ़ता है, फिर और आगे जाएगा तो इस पर सनलाइट काफ़ी पड़ेगी, तो सनलाइट जब काफ़ी पड़ेगी तो आपको यहाँ पे सर्कुलर जो इसका सेमी सर्कल होता है वो इस तरीके से आपको चांद दिखेगा, आधा दिखेगा, हाफ दिखेगा, ऐसा लगेगा कि इतना और जोड़ दो तो ये पूरा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर जब ये इस तरीके से यहाँ पे आता है चांद, अर्थ के इस तरीके से आता है, तो इसका जो लाइट है आपको देखोगे तो ये काफ़ी लाइट इस पर पड़ेगी, लाइट किस तरीके से इस पर ज़्यादा पड़ेगा, ठीक है, सामने आ गया, इसके अपोजिट में आ गया, अपोजिट में आ गया तो आप भी अगर लाइट यहाँ पे है और आप यहाँ पे खड़े रहोगे तो आपको पूरा अच्छे से आपके फेस पे आएगा यहाँ पे लाइट, थोड़ा सा आप इधर आ जाओगे थोड़ा थोड़ा ये आपका दिखेगा, और उधर चले जाओगे थोड़ा ही दिखेगा, और उधर चले धीरे धीरे आप क्या इस साइड में आ जाओगे तो एकदम डार्क हो जाएगा ना। तो बिल्कुल इसी तरीके से यहाँ पे भी है। अब यहाँ पे आ गया, यहाँ पे जब मून आ गया तो यहाँ पे आप देखो कि हमें इतना वाला ये जो जितना उजाला है, मतलब यहाँ पे जो लाइट दिख रहा है ये पार्ट हमें दिखेगा अर्थ से।
अब जैसे ही एकदम अपोजिट आता है, सन की रेस देखिए, अगर एकदम अपोजिट यहाँ पे मून आ गया तो यहाँ पे क्या होगा कि हमें पूरा का पूरा मून दिखेगा, ठीक है। पूरा का पूरा मून क्यों दिखेगा? अब आप ये मत सोचिए कि ये अर्थ ने तो इसको पूरा ढक लिया, ढक नहीं लेता। यहाँ पे होता क्या है कि जो मून है वो थोड़ा सा ऊपर में होता है, अर्थ थोड़ा सा नीचे में होती है, तो यहाँ पे आपको दिखाने के लिए किया गया है। तो इस तरीके से जब पूरा का पूरा लाइट पड़ेगा तो ये हमें पूरा का पूरा दिखेगा उस पर, ठीक है। क्योंकि ये जो मून है थोड़ा सा टिल्टेड है, इस तरीके से थोड़ा सा टिल्टेड है। और ये अर्थ का कैसे चक्कर लगाता है, ये अर्थ है तो मून इसका चक्कर कैसे लगाता है, थोड़ा सा कुछ इस तरीके से लगाता है चक्कर, ठीक है। एकदम इसके जो इसका ये पार्ट है, मतलब कह सकते हैं इक्वेटर है पूरा, ऐसे नहीं कि इक्वेटर के चारों तरफ से जाता है, इक्वेटर के इस तरीके से नहीं जाता, थोड़ा सा नॉर्थ साउथ में करते हुए इस तरीके से वो चक्कर लगाता है अर्थ के, ठीक है। सो इसके लिए ये थोड़ा सा ऊपर रहता है, इसके लिए हमें पूरा लाइट दिखता है इसका, और अर्थ थोड़ी सी नीचे रहती है, इसके लिए हम पूरा फुल मून देख सकते हैं। फिर यहाँ से क्या होता है, फिर ये घटते जाता है। जब फुल मून होता है ना, फिर जब यहाँ पे आता है तो इसकी लाइट कम पड़ पाती है यहाँ पे, तो इसके लिए यहाँ पे हमें थोड़ा सा चांद, अ, कम दिखने लगता है। फिर यहाँ से फिर यहाँ पे देखिए, जैसे यहाँ पे दिख रहा था वैसे यहाँ पे क्वार्टर डे, ये क्वार्टर डे यहाँ पे भी, यहाँ पे भी क्वार्टर डे, मतलब कि यहाँ पे सेमी सर्कल में आपको चांद दिखेगा। फिर यहाँ से आपको थोड़ा सा दिखेगा, फिर यहाँ पे फिर से फुल मून हो जाएगा। अब इसे आपने फिफ्थ स्टैंडर्ड में जो पढ़ा है उसका पिक मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे देखिए बिल्कुल इसी तरीके से है। न्यू मून से मान लीजिए यहाँ पे न्यू मून है, बिल्कुल भी कुछ भी नहीं है यहाँ पे, तो आपको धीरे धीरे कुछ इस तरह से दिखेगा, बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा, लास्ट में फुल मून बन जाएगा। फिर फुल मून से क्या होगा, फिर अपोजिट होगा इसका, फुल मून बना, फुल मून से फिर थोड़ा सा कम दिखेगा, फिर कम दिखेगा, फिर कम, इस तरीके से कम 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 कम, एकदम से ज़ीरो, इस तरीके से दिखेगा, ठीक है। तो ये टाइम आपका 14 डेज़ या 15 डेज़ का होता है, ये आपने पढ़ा था यहाँ पे, देखिए आपको याद आ गया होगा। द न्यू मून से 15 डेज़ बनते बनते फुल मून तक होता है, और इसे क्या बोलते हैं, वैक्सिंग मून। वैक्सिंग मून मतलब कि, अ, ग्लोइंग, तो इसके लिए फुल मून कैसे एकदम ग्लोइंग चमकता रहता है ना, उसको अगर इंडिया में हम क्या बोलते हैं उसे, इंडिया की बात करें तो उसे शुक्ल पक्ष बोला जाता है। और फुल जब फुल मून डे हो गया तो फुल मून डे से 15 डेज होते होते कम होते होते न्यू मून बन जाता है, इसे हम बोलते हैं वैनिंग मून, मतलब एकदम से खत्म हो गया मून, उसमें कुछ भी नहीं दिखेगा आपको। और इसे बोलते हैं कृष्ण पक्ष, पूरा काला काला हो गया, कृष्ण का मतलब होता है ब्लैक, काला, तो मतलब काला ही होता है कृष्ण पक्ष का मतलब, तो इसके लिए इसको बोलते हैं काला, ओके, कृष्ण पक्ष। अब ये आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे देखते हैं waxing and waning moon phases, यही जो हमने पढ़ा, विच, uh, सी फिगर 2.2 जो अभी हमने देखा, which shows the different phases of the moon. It shows the relative position of the moon on both the quarters, the full moon and the new moon days with respect to the earth and the sun. तो यहाँ पे हमने देखा किस तरीके से अर्थ और सन की, मतलब कि जो अर्थ और सन के, यहाँ पे अर्थ सन के और अर्थ के वजह से यहाँ पे मून क्या होता है उसके अलग-अलग फेजेस हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है।
यहाँ पे देखिए क्या दिया गया है, ये देख लेते हैं, angles made by the earth. अब एंगल तो बनाएगा ही ना, क्यों? क्योंकि ये हमें पता है इसके चक्कर काट रहा है, किसी का चक्कर इस तरीके से कोई ऑब्जेक्ट किसी ऑब्जेक्ट का अगर इस तरीके से रिवॉल्व कर रहा है उसके चारों तरफ, तो यहाँ पे एंगल बनेगा ही ना। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपको यहाँ पे राइट एंगल मिलेगा, फिर यहाँ पे भी अगर आप देखो राइट एंगल, यहाँ पे भी राइट एंगल, और इस तरीके से कुछ अलग अलग एंगल्स दिखने को मिलेगा। आपने मैथ्स पढ़ा ही है सिक्स स्टैंडर्ड में, आपको काफ़ी कुछ एंगल के बारे में पता होगा। तो यहाँ पे हम देखते हैं कुछ एंगल्स बनाते हैं ये तीनों मिलके क्या बनाते हैं वो देखते हैं। We see the phases of the moon in the sky from the earth. They are the illuminated portions of the moon. They become visible due to the sunlight reflected from the moon. तो यहाँ पे हमने देखा कि अलग-अलग फेजेस देखिए स्काई में मून को हमने अलग-अलग अर्थ से हमें अलग-अलग फेजेस दिखते हैं मून के। तो जो इल्यूमिनेटेड पोर्शन होता है, जो अर्थ की वजह से जो चमकता है, अ, अ, यहाँ पे जो चम मतलब कि जिस पे मून के जिस पार्ट पे सन का लाइट पड़ेगा, इल्यूमिनेट होगा, वो चमकेगा, मतलब रिफ्लेक्ट होगा, लाइट पड़ेगा उस पर, वही हम देख पाएंगे। आप अंधेरे में खड़े हो, आपको कोई देख पाएगा? जैसे यहाँ पे लाइट हमने जलाया तो वैसे ही हम आपका फेस देख सकते हैं, फिर बंद कर दिया तो फिर आप नहीं दिखोगे, बिल्कुल वैसे ही। They become visible due to the sunlight reflect from the moon. तो ये किस तरीके से दिखते हैं, मून को, मून पे जब सन की लाइट पड़ती है वो रिफ्लेक्ट करता है तो हमें वो दिखता है। While revolving around the earth, the moon is on the opposite side of the sun of, on a full moon day. तो हमने देखा जब यहाँ पे अपोजिट में आ गया, यहाँ पे सन था, सन यहाँ पे था और यहाँ पे जब मून आया तो हमें पूरा मून दिखा। क्यों दिखा? क्योंकि यहाँ पे कुछ ऊपर रहता है और इस पे लाइट पूरी पड़ती है, इसलिए हम अर्थ पे रह के इसे पूरा देखते हैं, ठीक है। Whereas a new moon day it is position between the sun and the earth. तो ये न्यू मून डे कहाँ पे था? तो न्यू मून डे यहाँ पे था कुछ, आ, मतलब कि ये अर्थ आपका यहाँ पे है, मून यहाँ पे है और सन यहाँ पे है। तो जब इस पे लाइट पड़ेगा तो हमें सिर्फ इसके इस पार्ट पे लाइट पड़ेगा और इस पार्ट पे लाइट नहीं पड़ेगा, बट हम अर्थ पे हैं, यहाँ पे हम बैठे हुए हैं, तो हमें तो ये आधा पार्ट जो डार्क है वही दिखेगा, इसके लिए इस तरीके से दिखा था। On the first day and the third quarter days the moon, the earth and the sun make an angle of 90 degree. Third day की, थर्ड क्वार्टर डे की बात करें तो मून, अर्थ और सन मिलके 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं। At this position we see half the portion of illuminated, illuminated moon, hence in the sky it appears semi, uh, semi circular in shape. यहाँ पे बताया गया है। जब यहाँ पे आप देखो सन है, ठीक है, सन यहाँ पे है और मून यहाँ पे है और अर्थ यहाँ पे है, ठीक है। तो ज़ीरो डिग्री पे अगर आप देखो यहाँ पे, जस्ट ये इस डिग्री पे देखो, इस लाइन पे, तो यहाँ पे आपको न्यू मून डे दिखेगा, क्योंकि लाइट तो यहाँ पड़ रही, इस वाले पार्ट में पड़ रही है, ये इस वाले पार्ट में जहाँ पे हम हैं वहाँ पे तो डार्क दिख रहा है, तो हमें तो डार्क दिखेगा। जैसे ही ये 90 डिग्री का एंगल बनाता है तो क्या दिखता है हमें, क्वार्टर डे। यही बताया ना वहाँ पे जो लिखा हुआ था कि हमें ये क्या दिखेगा, क्वार्टर डे के दिन हमें वैनिंग मून दिखे, मतलब कि इस तरह से सेमी सर्कुलर दिखेगा, सेमी सर्कुलर हाफ हमें, मतलब कि हमें आधा ही लाइट दिखेगा उसका, और यहाँ पे भी ऐसे ही दिखेगा आपको, ठीक है, हाफ लाइट मतलब हाफ पार्ट में इसके लाइट दिखेगा और ऐसा लगेगा कि इसको जोड़ दो तो पूरा बन जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे इस तरीके से जब ये 180 डिग्री पे आता है तो क्या होता है, फुल मून डे बन जाता है। ओके, तो इस तरीके से ये हमने देखा कि ये सारी चीज़ें क्या हैं। Even so, the sun, earth and the moon may not be in one straight line in the same plane on every. देखिए यहाँ पे क्या बोला गया है, ऐसा भी नहीं हो सकता कि अर्थ और सन और मून हमेशा एक स्ट्रेट लाइन पे सेम प्लेस पे हो हमेशा, ठीक है। एवरी न्यू मून और full moon day, hence eclipses do not occur on each new moon और फुल मून डे। अब ये बोला गया है कि देखिए मान लीजिए हम ये बोलते हैं कि एक्लिप्सेस मतलब जो ग्रहण लगता है, सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण, तो ये हर अमावस पे या हर, क्योंकि अमावस हो रहा है, क्योंकि जो मून हमने देखा, अब यहाँ पे मून आपको बिल्कुल दिख नहीं रहा है, तो इसे तो आप बोल सकते हो तो ग्रहण लग गया, पर ये ग्रहण नहीं लगा। ग्रहण कब लगता है? जब ये पूरे स्ट्रेट में होते हैं, पूरे स्ट्रेट में होते हैं। ये स्ट्रेट में यहाँ पे नहीं है, ये दिखाने के लिए आपको स्ट्रेट में किया है, लेकिन ये स्ट्रेट में नहीं है। ये किस में होते हैं? ये कह सकते हैं कि एक आ, मतलब एक आ, ऐसी लाइन में होते हैं ये कि मून अर्थ यहाँ पे है, ओके, मून कैसा है, थोड़ा सा नीचे का, थोड़ा सा ऊपर हो सकता है, और सन की जो लाइट है इस तरीके से पड़ेगी तो पूरी लाइट यहाँ पे हाफ पड़ेगी और हाफ नहीं पड़ेगी तो हमें वो दिखता है। जब ये पूरा स्ट्रेट में आते हैं, पूरा स्ट्रेट में आते हैं तो ही ग्रहण लगता है, ठीक है। अभी आप जब पढ़ोगे एक्लिप्सेस वाला तो आपको समझ में आएगा। However, sometimes on a new moon day or a full moon day, the three fall in one line and are in the same plane. Eclipses occur in such occasions. Eclipses may be solar or lunar. तो एक्लिप्सेस क्या होता है? ग्रहण जो होता है वो सोलर मतलब सन से रिलेटेड, सोलर मतलब सन, लूनर मतलब चांद से रिलेटेड। तो सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण दो लगते हैं, ठीक है, यही दो। ये होता कब है? जब ये तीनों आपस में मतलब कभी, ये अभी हम देखते हैं यहाँ पे, पहले आप ये देख लीजिए। होता क्या है रोज़ रोज़, मतलब कि अगर हम बात करें रोज़ अमावस के दिन पे क्यों नहीं होता ग्रहण, और तो वो हम देखते हैं कि किस तरीके से वो होता है। मान लीजिए ये सन है और ये आपकी अर्थ इस तरीके से इस चक, इस ऑर्बिट पे चक्कर लगा रही है, और ये अर्थ है और मून क्या कर रहा है, इस ऑर्बिट पे इसका चक्कर लगा रहा है। तो होता क्या है, एक तो हमारी जो अर्थ है वो भी 23 डिग्री टिल्टेड होती है, 23 डिग्री यहाँ पे टिल्टेड झुकी हुई होती है, और मून भी क्या है यहाँ पे 5 डिग्री टिल्टेड होता है, थोड़ा सा टेढ़ा। इसका ये अब एकदम इस तरीके से तो नहीं कर रहा है, यहाँ पे जो इसका ये चक्कर लगा रहा है बिल्कुल इस तरीके से चक्कर नहीं लगा रहा है ना, थोड़ा सा कैसे लगा रहा है, यहाँ पे थोड़ा सा झुका हुआ है, ऊपर थोड़ा सा उठा हुआ है। तो यहाँ पे बताइए मुझे कैसे ग्रहण लगेगा, और ग्रहण कैसे लगता है? जब ये तीनों, ये तीनों एकदम इस तरीके से हों तब वो ग्रहण लगता है। लेकिन यहाँ पे क्या होगा कि ये हमेशा थोड़ा सा ये जो पॉइंट है ये सन और अर्थ थोड़ा सा ऊपर नीचे होते हैं, ठीक है, इस थोड़ा सा ऊपर नीचे होते हैं, इसको बोलते हैं एपीजी लाइन, एपीजी। तो angle between the planes orbit ये हमने देख लिया। Consider the relative position of the sun, the moon and the earth on the new moon day, the both the quarters. What will be the angle between the lines joining the earth and the moon as well as the earth and the sun? How many times will this angle be formed in a month? So ये आप पढ़ोगे तो आपको भी धीरे धीरे समझ में आ जाएगा। अब हम बात करते हैं Solar Eclipse की बात, जो कि होता है सूर्य ग्रहण। If the moon is between the sun and the earth, the shadow of the moon falls on the earth. At such a time, these three celestial objects are on the same plane and fall in one line. Hence, the place of the earth where the moon's shadow falls experiences a solar ex-, uh, eclipse. होता क्या है Solar Eclipse, क्या होता है वो समझिए। जब यहाँ पे मान लीजिए ये सन है, ये आपका सन है, ओके, ये आ गया आपका मून, एकदम स्ट्रेट लाइन में, एकदम स्ट्रेट लाइन में मून आ गया, और यहाँ पे आ गई आपकी अर्थ, ठीक है। तो ये, तो ये क्या होता है, ये Solar Eclipse लग गया, ठीक है। मतलब ये होता क्या है, ये दिन के टाइम में लगता है, ये आपको याद रखना है, क्योंकि सन के ऊपर लगेगा ना ग्रहण। तो होता क्या है, ये सन के ऊपर लग रहा है ग्रहण, तो ये दिन के टाइम में होगा और इस दिन अमावस्या होती है, ठीक है। होता क्या है कि ये जब यहाँ पे सन है और यहाँ पे बीच में मून आ गया, तो हम यहाँ पे अर्थ पे हैं, तो हमें दिखेगा क्या, सनलाइट हमें, ये तो जो है ये मून इसे यहाँ पे रोक लेगा, मून लाइट यहाँ पे जो है सन की लाइट को रोक लेगा। मून यहाँ पे ओपेक ऑब्जेक्ट है ना, क्योंकि वो पार थोड़ी होने देगा अपने से लाइट। तो यहाँ पे ये बीच में आ गया, एकदम स्ट्रेट में आ गया, बीच में आ गया, तो ये अर्थ पे बिल्कुल भी लाइट नहीं पड़ने देगा। तो यहाँ पे हम बोलते हैं कि सूर्य दिख नहीं रहा है और ये क्या हो गया, चंद, अ, सूर्य ग्रहण लग गया, ठीक है। This shadows is of two types. The central position of the shadows is darker and periphery is light. In the area of dark shadow on the earth, the sun becomes completely invisible. Okay, तो होता क्या है कि कभी-कभी जब सूर्य ग्रहण लगता है तो होता क्या है ना कि जब यहाँ पे मान लीजिए सन है और यहाँ पे ये मून है और यहाँ पे क्या है आपका अर्थ है, यहाँ पे पिक्चर दी गई है, हम देख लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे क्या है, सन है आपका, और यहाँ पे इस तरीके से मून आ गया बीच में और यहाँ पे अर्थ है। तो होता क्या है कि मून जब इस तरीके से बीच में एक कह सकते हैं बाधा बन गया ना, उस पर लाइट वो जाने ही नहीं देगा। तो जिस एरिया पे, जितने एरिया पे ये मून का पूरा पार्ट पड़ेगा, जितने मान लीजिए इतने एरिया पड़ रहा है, तो इतना एरिया पूरा का पूरा कैसा होगा, एकदम ब्लैक होगा, वहाँ पे कुछ भी नहीं दिखेगा। और मान लीजिए कि आप इस साइड में है थोड़ा थोड़ा यहाँ पे, तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा यहाँ पे डार्क रहेगा, ठीक है, थोड़ा थोड़ा यहाँ पे डार्कनेस रहेगा, लेकिन यहाँ पे तो एकदम ब्लैक रहेगा, क्योंकि जितना परछाई इसकी पड़ेगी, जितनी परछाई इस मून की पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे इसकी परछाई पड़ेगी ना, शेडो बनेगा ना मून का, जितना ये सन की लाइट है, तो आपने पढ़ा है ये साइंस में, तो सन की लाइट जब मून पे पड़ेगी तो जितना इसका पार्ट पड़ेगा यहाँ पे, उतनी दूर में क्या होगा, यहाँ पे एकदम से ब्लैक होगा, ठीक है। सो ये जो ये इसके पास का ये जो एरिया है, ये, ये जो थोड़ा थोड़ा डार्कनेस है यहाँ पे, जो सिर्फ और सिर्फ लाइट पड़ रही है, डार्क लाइट पड़ रही है, तो कुछ ये इस तरीके से दिखेगा। इसको हम बोलेंगे पार्शियल Solar Eclipse. पार्शियल मतलब हाफ ही, हाफ ही यहाँ पे आप आधा ही ग्रहण लगा, ओके। लेकिन अगर जो लोग यहाँ पे हैं, जिस एरिया में यहाँ पे हैं लोग, जहाँ पे मून का पूरा का पूरा ये पॉइंट पूरा का पूरा डार्क है, तो वो यहाँ पे किस तरह से दिखेगा, वो कुछ टोटल Solar Eclipse, मतलब पूरा का पूरा पूरा यहाँ पे छिप जाएगा, सन यहाँ पे पूरा का पूरा छिप जाएगा। अगर आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे हो आप, तो आपको यहाँ पे सन बिल्कुल नहीं दिखेगा, क्योंकि आपको तो मून का सिर्फ डार्कनेस दिख रहा है, तो सन आपको बिल्कुल नहीं दिखेगा। तो ऐसा लगेगा आपको कि ये सन को एकदम से ढक लिया है किसी अंधेरे ने आके, ऐसा दिखेगा, ठीक है। आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा, ओके। और ओके, चलो अब हम यहाँ पे देखते हैं। और ये पार्ट क्या है, यहाँ पे देखो, मान लीजिए कि यहाँ पे सन की लाइट पड़ रही है, सन की लाइट यहाँ पे पड़ रही है और यहाँ पे वही चीज़ें बन रही है। यहाँ पे थोड़ा सा क्या हो रहा है कि थोड़ा सा सन का थोड़ा सा पार्ट दिख रहा है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, एन्युलर Solar Eclipse. एन्युलर का मतलब क्या होता है, एक रिंग जैसा, कुछ इस तरीके से। पूरा ढक तो लिया है इसको, मून को, सन को पूरा ढक लिया है, पर एक छल्ले जैसा, आ, मतलब इस तरीके से दिखेगा कुछ मून इस तरीके से। ऐसा लगेगा कि कोई यहाँ पे पूरा ब्लैक हो जाएगा, यहाँ पे पूरा ब्लैक, और ये थोड़ा सा ये पार्ट सन का कुछ इस तरीके से दिखेगा, जैसे यहाँ पे देख सकते हो। और पार्शियल ये जो इसके आसपास का एरिया है वो कैसा दिखेगा, उसको वो दिखेगा, मतलब कि उसको हम क्या बोलते हैं, कुछ इस तरीके से दिखेगा, और इसको बोलते हैं पार्शियल Solar Eclipse. और ये थोड़ा थोड़ा जो यहाँ पे डार्कनेस पहुँचती है ना, इसकी जो शेडो होती है यहाँ पे, उसको बोला जाता है यहाँ पे पेनम्ब्रा। और ये जहाँ पे ये पूरा डार्क पड़ता है, जहाँ पे ये पूरा मून का पूरा का पूरा ये पार्ट अंधेरा कर देता है, उसको हम बोलते हैं यहाँ पे अम्ब्रा, अम्ब्रा बोलते हैं। इसमें दिया नहीं गया है, पर ये आप याद रखिए, जहाँ पे पूरा स्पॉट पूरा डार्क हो जाता है उसको बोलते हैं अम्ब्रा। जो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा, जो यहाँ पे थोड़ा ही डार्क रहता है, जो हाफ पार्ट सन का दिखता है, उस वो ये पूरा पार्ट ये इसको बोलते हैं पेनम्ब्रा। और ये इस तरीके से जो पार्ट दिखता है उसको बोलते हैं पार्शियल Solar Eclipse. और ये जो इस तरीके से ऐसे दिखता है सन का पूरा ये अंधेरा इतना पार्ट, और साइड से ये जो एजेस दिखते हैं सन के, वो होता है एनुलर Solar Eclipse. ओके, यहाँ पे हम पढ़ लेते हैं जो पढ़ रहे थे।
The central portion of the shadow is darker. तो सेंट्रल का this shadow is of two types, the central portion of the shadow is darker and the periphery is light. तो लाइट कैसी होती है इसकी? पेरिफेरी। पेरिफेरी का मतलब क्या होता है, जो बाहर का किनारा है वो सिर्फ दिखता है, थोड़ा सा लाइट उसका दिखता है। तो ये जो हमने यहाँ पे देखा, ये वाला रिंग वाला जो देखा यहाँ पे कुछ इस तरीके से एनुलर का जो बात कर रहे हैं, तो पूरा बीच में डार्क होता है और थोड़ा सा उसका बाहर का किनारा थोड़ा सा दिखता है सन का, ठीक है। In the area of dark shadow on the earth the sun becomes completely invisible, बिल्कुल नहीं दिखता। This condition is known as total solar eclipse. Total solar eclipse जहाँ पे सन बिल्कुल नहीं दिख रहा है, सन क्या हो रहा है, बिल्कुल नहीं दिख रहा है, यहाँ पे पूरे के पूरे सन को ढक लिया इस तरीके से, ठीक है। सिर्फ उसकी लाइट आजू बाजू से थोड़ी सी दिखेगी क्योंकि उसमें लाइट तो है ही, तो चारों तरफ से थोड़ी थोड़ी दिखेगी, और लेकिन पूरा सन ढक गया है यहाँ पे। However, during the same period at the places where the shadow is lighter, the sun disk appears partially covered. थोड़ा सा यहाँ पे अगर आ, मतलब कि थोड़ा सा यहाँ पे जो शेडो इस तरीके से दिख रहा है, यहाँ पे तो पूरा अंधेरा है, लेकिन यहाँ पे जहाँ पे थोड़ा थोड़ा लाइट शेडो ही सिर्फ पड़ रहा है, ये मून का सिर्फ शेडो ही पड़ रहा है, वहाँ पे कुछ इस तरीके से दिखेगा, ठीक है। Total solar eclipse is seen in a very limited region of the earth. और पूरा का पूरा टोटल Eclipse अगर देखना है तो कहीं कहीं पे ही दिखता है, बहुत कम दिखता है, ठीक है। इस तरीके से ये जो पूरा टोटल Solar Eclipse है जो ये वाला, ये बहुत कम दिखता है, और ये वाला तो अक्सर दिखता है हमें, मोस्ट ऑफ यही दिखता है, okay. Sometimes the moon is an apogee position. This means it is at its farthest from the earth. Apogee position आपको पता है ना, बहुत दूर जो है सन, यहाँ पे वो हमने देखा जब दूर है, तो जब दूर है तो as a result the deep shadow of the moon is cast in space and does not reach the earth. From a very small region of the earth only an illuminated edge of the sun disk is seen in the form of a ring. This is called annular eclipse. Annular eclipse is a rare phenomena. तो एनुलर Eclipse क्या होता है, मान लीजिए जब ये दूर है, सन से बहुत दूर है, ठीक है, जब बहुत दूर है तो उसका डीप शेडो, मतलब कि क्या होता है कि जो मून का, जो मून पे जो शेडो पड़ता है यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या होता है, एक यहाँ पे देखिए जो एनुलर है जो यहाँ पे है, तो ये क्या होता है, दूर है बहुत, जब यहाँ पे अर्थ से बहुत दूर होता है तो थोड़ा ही यहाँ पे लाइट पड़ता है, ठीक है।
Okay, so this is called annular, uh, annular eclipse. Annular eclipse is a rare phenomena. Take a ball of clay or mud and keep it at the center of a table. Fix a pencil vertically in the clay ball. इस तरीके से आपको देखिए कुछ इस तरीके से आपको बनाना है, लाइट रखना है और यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको बना के रखना है और यहाँ पे अर्थ दिखाना है आपको, और किस तरीके से इस पे ये पड़ता है, किस तरीके से शेडो पड़ रहा है, कहाँ कहाँ पे अर्थ, अ, मतलब लग रहा है ग्रहण, या इस तरीके से आपको पता चलता है। ओके, चलो आके देखते हैं। तो I hope कि आपको ये समझ में आया होगा ये क्या है, जो मैंने आपको बताया कि एपीजी का मतलब बहुत दूर रहेगा, तो उसकी वजह से क्या होगा, as a result deep shadow, बहुत ही गहरा शेडो एक पड़ेगा किसी स्मॉल रीजन पे, ऐसा नहीं पूरे हर जगह पे, हर जगह पे आपको आप देखोगे सूर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण हर जगह पे ही नहीं लगता, जहाँ पे दिखता है सिर्फ वहीं पे हम मानते हैं कि वहाँ पे च-, लगा है, ठीक है। तो यहाँ पे होता क्या है, कई स्मॉल रीजन पे जहाँ पे ये पूरा दिखता है दूर से, तो पूरा जितना इसे थोड़ा सा उसका क्या होता है कि थोड़ा सा ही जो, अ, सन का हमें थोड़ा सा इस तरह से पार्ट दिखता है, थोड़ा सा और थोड़ा सा उसका पार्ट दिखता है, तो वो हमें दिखता है सन का डिस्क, सिर्फ सन का डिस्क ऐसा लगता है कि हाँ थोड़ा सा उसको कोई किसी ने ढक लिया है, तो इसी को क्या बोलते हैं, एनुलर Eclipse. ओके, और ये देखिए एक बात ये और ध्यान रखिए कि ये जो है ऐसा नहीं कि अचानक से पूरा ढक जाता है और अचानक से पूरा आ जाता है। मान लीजिए कि यहाँ पे इस तरीके से है, यहाँ पे पूरा सन, ठीक है, यहाँ पे मान लीजिए पूरा सन है, तो ये किस तरह से धीरे धीरे इस पे आता है ना, धीरे धीरे इस पे, अ, यहाँ से लेते हैं, मान लीजिए यहाँ से धीरे धीरे इसको ढकता है, ढकता है, फिर पूरा ढकता है, इस तरह से पूरा ढकता है, फिर इस तरह से फिर खुलता है, इस तरह से धीरे धीरे खुलता है, फिर इस तरह से खुल जाता है। मतलब अचानक से इसको ढक नहीं लेता, वो धीरे धीरे करके ही उसके ऊपर आता है, क्योंकि वो राउंड सर अपना चक्कर काट रहा है ना, तो जैसे जैसे चक्कर काटेगा उसके चारों तरफ आएगा, और करते करते जब एक टाइम ऐसा आएगा कि पूरा इस पार्ट पे आ जाए, इस, इस पार्ट पे आ जाएगा, तो पूरा का पूरा ये सन हो चाहे मून हो वो पूरा का पूरा ढक जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो लोग भी तो चक्कर काट रहे हैं ना। आप चक्कर काटते काटते आप किसी के सामने आ जाओगे तो वो इंसान सामने वाले इंसान को कैसे दिखेगा, नहीं दिखेगा ना। तो इसी तरीके से होता है, चाहे आप अब यहाँ पे आप देख सकते हो ये एनुलर आपको दिखेगा, ये आपको पार्शियल दिखेगा, ये आपको टोटल, अ, Eclipse दिखेगा, ये भी आपको, तो ये क्या होता है, ये अचानक से नहीं होता, ये वो चक्कर काटता है जब कोई भी, चाहे अर्थ हो, चा-, अ, चाहे मून हो, चाहे सन हो, तो ये इस तरह से दिखते हैं थोड़ा थोड़ा करके, इस तरह से थोड़ा थोड़ा करते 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 पूरा दिखते हैं, फिर कुछ इस तरह से दिखेंगे, फिर खुलना शुरू होगा, धीरे धीरे हटना शुरू होगा वहाँ से, जैसे जैसे वो उस रास्ते से हटेंगे आपको धीरे धीरे करके वो चीज़ें जो मून हो या सन हो दिखने लगता है। ओके, तो ये एक्टिविटी आपको करनी है, जो आपने ये एक्टिविटी देखी, एक्टिविटी जस्ट जो मैंने आपको बताया वही है, कुछ इसमें, अ, आपको खुद करना है ये सारी चीज़ें। अब Lunar Eclipse के बारे में बात करते हैं, मतलब चंद्र ग्रहण के बारे में। अभी हम सोलार कर की बातें, अ, Solar Eclipse की बात कर रहे थे, मतलब सूर्य ग्रहण, अब चंद्र ग्रहण की बात करेंगे। A lunar eclipse occurs when the moon enters the shadow of the earth while revolving around it. The at, uh, देखिए चंद्र ग्रहण कब लगता है? जब मून, चंद्र ग्रहण कैसे लगता है देखिए, ये सन है, ओके, और यहाँ पे ये अर्थ आ गई बीच में, और ये यहाँ पे मून बिछड़ गया सन से। तो होता है क्या कि यहाँ पे मान लीजिए हम यहाँ पे हैं, सन की लाइट हमें मिल रही है, पर मून तो, मून को तो कुछ भी नहीं मिला, क्योंकि एकदम सीधे आ गए, एकदम सीधी लाइन में आ गए। जब एकदम सीधी लाइन, बिल्कुल भी ऊपर नीचे नहीं है, एकदम सीधी लाइन में, और ये बहुत कम होता है, ठीक है, बहुत एकदम सीधी लाइन में आ गए कि मतलब एक गोली इसको मारा तो इसको भी लगा, इसको भी लगा, इसको भी लगा। जैसे आप गोली, अ, वो खेलते हैं ना कंचे, तो ऐसे मारा, इसको मारा, ये भी गिरा, ये भी गिरा, ये भी गिरा, तो बिल्कुल इस लाइन में हो जाते हैं। तो होता क्या है कि पूरी की पूरी लाइट तो ये ले ले रही है, तो इसका, इसके हमें अब मून के पास तो खुद का लाइट कुछ होता नहीं है, सन की वजह से तो इसको लाइट मिलता है, उससे रिफ्लेक्ट होकर हमें दिखता है, तो अब हमें इसकी लाइट दिखेगी नहीं, क्योंकि ये तो है ही नहीं, इसकी लाइट, इसके पास लाइट है ही नहीं, तो हमें बिल्कुल नहीं दिखेगी, ठीक है। तो ये कंडीशन याद रखिए कि जब सन और मून के बीच में कौन आ गया, अर्थ आ गई, ठीक है, तो अर्थ आ गई इन दोनों के बीच में, इसके लिए क्या हो गया कि हमें, अ, मून नहीं दिखेगा, ठीक है, ये याद रखिए। At this time it is necessary that the earth is between the sun and moon. मैंने बताया कि, अ, सन और मून के बीच में कौन आ रहा है, earth. At and all three of their in the same plane. Okay, so पूरे एकदम प्लेन इस तरीके से आ गए, इस एकदम लीनियर लाइन पे, ठीक है। On a full moon day, the moon's path of revolution passes through the thick shadow of the earth. पूरा थिक शैडो, एकदम शैडो पड़ेगा अर्थ के, जब अर्थ आ गई लाइट के बीच में, यहाँ पे लाइट है, अर्थ बीच में आ गई, पूरी के पूरा का पूरा लाइट इसको पड़ रहा है, तो इसका तो सिर्फ यहाँ पे, अ, जो मून है, मून के ऊपर तो इसका सिर्फ शेडो ही जाएगा ना, तो मून की लाइट दिखेगी कहाँ से। We see a total lunar eclipse and if only a part of the moon is in the shadow we see a partial lunar eclipse. अगर पूरा का पूरा अर्थ पे जो लोग हैं, पूरा का, कभी-कभी क्या होता है कि हमें यहाँ पे टोटल Lunar Eclipse देखने को मिल सकता है, मतलब कि पूरा का पूरा चांद हमें नहीं दिखेगा, ठीक है। और कभी-कभी क्या होता है कि हमें पार्शियल Lunar Eclipse भी मिल, देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो ये अगर मून को पूरा का पूरा टोटली हिडन हो जाता है, अम, अर्थ के शेडो से, तो हम इसका पूरा का पूरा टोटल Lunar Eclipse देखते हैं, पूरा का पूरा अगर वो शेडो उसका, अ, अर्थ का पड़ गया उस पर, तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से सन है, यहाँ पे अर्थ आ गई बीच में और यहाँ पे है मून। तो मून यहाँ पे अगर कुछ इस तरीके से आएगा, जो अर्थ की लाइट यहाँ तक पड़ रही है पूरी, और मून थोड़ा सा यहाँ पे आ गया, थोड़ा सा मून यहाँ पे जब इस पार्ट में आया तो हमें कैसा दिखेगा, यहाँ पे पार्शियल Lunar Eclipse, मतलब आधा ही चंद्र ग्रहण दिखेगा। और अगर पूरा का पूरा पूरे इसके शेडो के बीच में ही आ गया तो यहाँ पे टोटल लूनार, मतलब पूरा का पूरा चंद्र ग्रहण दिखेगा, ठीक है, पूरा का पूरा चंद्र ग्रहण आपको दिखेगा। और ये होगा कब, ये होगा आपका जो फुल मून डे होता है उस दिन, ये याद रखिए फुल मून डे होगा तभी तो ये जो चांद है इसको थोड़ा थोड़ा करते करते अर्थ इस तरह से घेरते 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 पूरा घेर लेगी, फिर जब ये हट जाएगी तो फिर से हमें थोड़ा थोड़ा करके थोड़ा थोड़ा करके फू-, पूरा का पूरा फुल मून दिखने लगेगा। तो ये याद रखना है कि अगर फुल मून डे है जिस दिन, उसी दिन ग्रहण चंद्र ग्रहण लगता है। तभी तो पूरा है, तभी तो हमें थोड़ा थोड़ा उसका पार्ट दिखना, दिखना शुरू होगा। बाद में एक टाइम जाके पूरा का पूरा मून नहीं दिखेगा, फिर धीरे धीरे वो खुलता जाएगा, धीरे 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 वो पूरा का पूरा दिख जाएगा हमें। ठीक है, तो ये याद रखना कि ये कब होता है, जिस दिन पूर्णिमा रहती है, पूर्ण चांद रहता है जिस दिन, पूरा चांद रहता है जिस दिन फुल मून डे, उस दिन लगता है चंद्र ग्रहण, Lunar Eclipse उसी दिन होता है। हम्म, तो यहाँ तक हमने देख लिया। यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, ये क्वेश्चंस आप किस तरीके से सॉल्व कर सकते हो, जो हम पढ़ रहे हैं उसी के बेस पे आप सॉल्व कर सकते हो। ओके, अब थोड़ा सा करेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं इसके बारे में, बहुत ही ये ज़रूरी है। A solar eclipse occurs और on a new moon day but not on every new moon day. तो Solar Eclipse जो सूर्य ग्रहण लगता है वो कब लगता है? न्यू मून डे के दिन, मतलब जिस दिन अमावस रहता है, बिल्कुल भी चांद नहीं दिखने वाला और दिन के टाइम में दिखेगा। ठीक है, दिन के टाइम में। अरे सन तो होना चाहिए ना, सन तो दिन में ही दिखेगा आपको, तो सन तो होना चाहिए तभी तो हमें दिखेगा कि वो किस तरह से ढकते जा रहा है, ढकते जा रहा है, फिर किस तरह से बाद में पूरा का पूरा दिखने लगता है सन हमें। ओके, तो ये हमेशा न्यू मून डे के टाइम होता है जिस दिन अमावस होता है। If and only if the sun, the moon and the earth are in the same plane and fall in one line, the solar eclipse occurs. देखिए ये क्या लिखा हुआ पहले तो ये आप देखिए कि हर न्यू मून डे के दिन नहीं होता। मैंने आपको बताया था ना कि जो चांद है वो अर्थ का कुछ इस तरीके से चक्कर लगाता है, नॉर्थ से साउथ, मतलब थोड़ा थोड़ा ये अर्थ है तो ऐसा नहीं कि इसके चारों तरफ इस तरीके से चक्कर लगाएगा, इस साइड से गया फिर उस साइड से आया, एकदम बराबर चक्कर नहीं लगाता। अर्थ यहाँ पे है तो मून क्या करेगा, इसका इस तरीके से चक्कर लगाते लगाते थोड़ा सा टेढ़ा है ना फाइव डिग्री, तो इस तरीके से चक्कर लगाएगा। तो ये अब यहाँ पे सन है तो ये तीनों लाइन में कहाँ आ रहे हैं, तीनों तीनों एक लाइन में कहाँ आ रहे हैं, तीनों एक लाइन में नहीं आ रहे हैं। मान लीजिए इस तरह से चक्कर लगाते लगाते ये थोड़ा सा ऊपर नीचे आया, तो आपको ये यहाँ पे नहीं, पूरा का पूरा सीधी लाइन में नहीं हुआ। सीधी लाइन में तब होता है जब पूरा इस तरीके से आया, इस तरीके से एक सीधी लाइन में आएगी तभी ग्रहण लगता है, और ये सीधी लाइन में बहुत कम टाइम में आता है। ठीक है, मतलब ऐसा रेयर होता है, साल में एक दो बार ही। और यहाँ पे क्या बोला गया है कि जब सन, मून और अर्थ सेम प्लेन पे आते हैं तो ही ये होता है। हमने देखा ना ऊपर में किस तरीके से, पहले यहाँ पे सन, फिर मून और फिर यहाँ पे अर्थ। तो यहाँ पे सन है और मून दोनों मिल गए एक साथ में। अब सन क्या करेगा, पूरा का पूरा लाइट अपने मून को देगा। अब मून क्या करेगा, मून की खुद की लाइट तो है नहीं इतना, ये जितना इसको लाइट दे रहा है बस उतना ये ले रहा है, इधर का तो इसका डार्क ही रहेगा ये फेस, और वही डार्क फेस हमें दिखता है, हम यहाँ पे हैं तो हमें तो यही दिखेगा। तो ये क्या हम देखेंगे यहाँ पे, हम हम यहाँ पे देखेंगे आ, मतलब कि हम यहाँ पे देखेंगे सूर्य ग्रहण। ठीक है, मतलब कि हमें सन नहीं दिखाई देगा ना यहाँ पे, पूरा का पूरा यहाँ पे मून ने घेर लिया इसको, मून ने पूरा का पूरा इस लाइट को ले लिया। और यहाँ पे अर्थ क्या है, अर्थ पूरा का पूरा जब ये सनलाइट ले ले रहा है तो अर्थ को बिल्कुल नहीं दिखेगा सन यहाँ पे। ओके, इस तरीके से।
The maximum duration of a total solar eclipse is seven minutes and twenty second means four forty second. तो मतलब कि यहाँ पे देखिए जो Lunar Eclipse होता है ये ज़्यादा ड्यूरेशन का होता है अगर आप देखो देखोगे तो, ठीक है। अगर 2010 की बात करें तो तीन घंटे था उस time, three hours and twenty eight minute का हुआ था सूर्य ग्रहण, मतलब तीन चार घंटे का भी हो सकता है, ठीक है। ये होता क्यों है ऐसा, क्योंकि मान लीजिए सन यहाँ पे है और अर्थ यहाँ पे है, इसका चक्कर काट रही है, और मून यहाँ पे है। तो होता क्या है, मून क्या करती है, मून और ये अर्थ दोनों तो एंटी क्लॉकवाइज, ये ये अर्थ इसका चक्कर काट रही है और ये मून इसका चक्कर काट रहा है, ठीक है। और एंटी क्लॉकवाइज में दोनों घूम रहे हैं, ये अर्थ भी और ये मून भी, इस तरीके से कुछ इस तरीके से चक्कर काट रहे हैं दोनों। तो होता क्या है, दोनों एक ही डायरेक्शन में वो कर रहे होते हैं, चक्कर काट रहे होते हैं। इसके लिए चंद्र ग्रहण तीन चार घंटे तक ही दिखता है, क्योंकि जब ये अर्थ यहाँ से आगे खिसकेगी तो ये मून भी उसके साथ साथ नहीं खिसक रहा है ना, इसके लिए सन, ये जो सूर्य ग्रहण होता है ज़्यादा टाइम के लिए तक रहता है, ठीक है, ये ज़्यादा टाइम तक ले ही रहता है मोस्ट ऑफ, क्योंकि अगर हम Lunar Eclipse के कंपैरिजन में बात करें और ये देखें तो ये कम टाइम के लिए होता है। ऐसा क्यों होता है वो देखते हैं पहले। A lunar eclipse occur on a full moon day but not on every full moon day. तो दे, देखिए जो Lunar Eclipse होता है, जो चंद्र ग्रहण लगता है, वो हर फुल मून डे दिन नहीं लगता। ये अगर जब भी लगता है तो पूर्णिमा होनी चाहिए, फुल चांद होना चाहिए, तभी तो आपको दिखेगा कि चांद किस तरह से कम होते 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 पूरा ढक गया। अमावस के दिन चंद्र ग्रहण थोड़ी लगेगा, ठीक है, उस दिन तो चांद दिखता ही नहीं, तो ग्रहण कैसे लगेगा उस पर, तो हमें दिखेगा ही नहीं। अ लूनार, हाँ, तो यहाँ पे आपको ये समझना है कि ये फुल मून डे पे ही चंद्र ग्रहण लगता है। A lunar eclipse occurs if and only if the sun, the moon and the earth and in the same plane and fall in one line. तो इसका क्या होगा, इसका क्या करेक्ट, यहाँ पे क्या सिचुएशन होगा, सन होगा, फिर अर्थ होगी, फिर मून होगा, मतलब सन से मून बिछड़ गया तो यहाँ पे क्या होगा, ये जो सन की लाइट है ये अर्थ के ऊपर पड़ रही है, मून के ऊपर पड़ नहीं रही है, तो मून हमें नहीं दिखेगा, ठीक है, ये होता है इसका। The maximum duration of a total lunar eclipse is 107 minutes. अब इसका क्या होता है, ज़्यादा से ज़्यादा 107 मिनट्स ही होता है। और यहाँ पे हमने क्या देखा कि यहाँ पे 7 मिनट्स भी दिखा रहा है, 20 सेकेंड भी दिखा रहा है, मतलब 7 मिनट्स एंड 20 सेकेंड्स, ठीक है, मतलब 440 सेकेंड, और यहाँ पे सिर्फ 107 मिनट्स। तो आपको पता चला कि यहाँ पे जो चंद्र ग्रहण होता है वो कम लगता है, मतलब कम टाइम के लिए होता है। तो ऐसा क्यों होता है? ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मान लीजिए यहाँ पे सन है और यहाँ पे जस्ट मिनट, तो यहाँ पे देखिए सन का चक्कर कौन लगा रहा है, अर्थ लगा रही है, और यहाँ पे अर्थ का चक्कर कौन लगा रहा है, मून लगा रहा है, ठीक है। मून इस तरीके से चक्कर लगा रहा है और अर्थ इस तरीके से चक्कर लगा रही है। तो होता क्या है यहाँ पे कि जल्दी से ये अर्थ को भी अपना रोटेशन मतलब कि किस तरह एंटी क्लॉकवाइज कर रही है, ये इस तरीके से घूम रही है, तो ये जो ये इस साइड चली जाएगी घूमते घूमते फटाक से, और ये जो मून है ये भी जो अर्थ के चक, अर्थ का चक्कर लगाते लगाते उस साइड चला जाएगा, ठीक है, मतलब इस साइड आ जाएगा। मून चक्कर लगाते लगाते ये बीच में आ गया ना, तो इस साइड ये चला जाएगा और मून अर्थ क्या करेगी, उस साइड चलेगी। इसके लिए क्या होता है कि यहाँ, ये यहाँ पे आ, मतलब कि हम अगर बात करें तो यहाँ पे सात आठ मिनट का होता है मैक्सिमम, और अर्थ मतलब क्या होता है कि अर्थ उधर चली जाएगी कुछ इस तरीके से चक्कर काटते काटते, और मून भी कुछ इस तरीके से चला जाएगा। तो इसके लिए मतलब अपोजिट डायरेक्शन की वजह से यहाँ पे Solar Eclipse कम समय का होता है, यहाँ पे अपोजिट डायरेक्शन हो जाता है इन दोनों का, और वहाँ पे सेम डायरेक्शन होता है सोलर में। Eclipse an astronomical event. A solar eclipse or lunar eclipse is just an astronomical event. There is nothing auspicious or inauspicious. मतलब शुभ अशुभ जैसा कुछ भी नहीं है। जैसे हम पुराने टाइम में देखते थे तो बहुत मतलब कि जो अभी भी है वो सारी चीज़ें, लेकिन जैसा शुभ अशुभ जैसा कुछ नहीं है। ये सिर्फ एक कह सकते हैं एक फिनोमिना है जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, एस्ट्रोनॉमिकल फिनोमिना है ये, ठीक है। The, uh, it is just as result of the sun, earth and the moon being in specific position. तो स्पेसिफिक पोजीशन जब ये सीधी लाइन में आते हैं तो इस वजह से ऐसा होता है। There is a lot of curiosity about eclipses because an eclipse is not an regular occurrence. अब ये रेगुलर तो होता नहीं, फुल मून डे और अगर हम बात करें जो न्यू मून डे है वो हमेशा होता रहता है, लेकिन ये, ये हमेशा नहीं होता है, ठीक है। For scientists working in the field of astronomy, eclipses and particularly total or annual solar, solar eclipses present great opportunities for study. तो इनके लिए जब ये आता है ना चंद्र ग्रहण सूर्य ग्रहण लगता है तो इनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट डे होता है ये, क्योंकि इनको रिसर्च वगैरह करने के लिए टाइम बहुत ही अच्छा होता है, ठीक है। किस तरीके से ये सारी चीज़ें होती हैं तो उनसे इनसे उन्हें बहुत ही नॉलेज मिलती है इन सब इनसे related. Scientists from all over the world make it a point to visit the location where such events are going to occur. तो जहाँ पे पूरा फुल मून डे लग रहा है, मतलब फुल यहाँ पे फुल चंद्र ग्रहण या फुल सूर्य ग्रहण लग रहा है, तो वो उस जगह पे जाके वो पूरा का पूरा माइक्रो जो टेलीस्कोप होता है उसकी हेल्प से वो देखते हैं कि किस तरीके से धीरे धीरे ये पूरी चीज़ें हो रही हैं, क्या फैक्टर हो रहा है, मतलब क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा अर्थ पे, क्या इफ़ेक्ट होता है चारों तरफ, ये सारी चीज़ें वो चेक करते हैं। और जहाँ पे पूरा का पूरा ये दिखाई देता है वहाँ पे ये जाके देखते हैं इसे। They carry out elaborate studies of eclipse condition. तो यहाँ पे वो एक्सप्लोर करते हैं, एलेबरेट करते हैं कि किस तरीके से ये Eclipse का क्या कंडीशन बनता है। आज अगर हमें पता है कि ये Eclipse क्यों लगता है, सूर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण के बीच में ये सारी चीज़ें आ जा रही हैं, तो हमें इसलिए पता है क्योंकि उन्होंने स्टडी की इसके बारे में। धीरे धीरे और भी नॉलेज वो मिलता जाएगा तो धीरे धीरे और हमें उसके बारे में चीज़ें पता चलती जाएंगी।
Always remember, while observing a solar eclipse, it is necessary to view the sun disk through dark glasses or special goggles made for that purpose. Otherwise, the intense light of the sun can be harmful to the naked eyes. इस टाइम क्या होता है, जब सोलर, अ, जो Eclipse लगता है या तो यहाँ पे क्या होता है, सूर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण के टाइम अलग-अलग से मतलब कि जो रेज होती हैं इतनी ज़्यादा वो हम पे आती हैं, इंटेंस, बहुत ही इंटेंस लाइट हमारे आँखों को हार्मफुल होती हैं, ठीक है। तो इसके लिए आपको, अ, स्पेशल गॉगल्स या फिर जो ग्लासेस होते हैं उस तरीके, ताकि उसे सूर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण को जो देखा जाता है वो आपको पहन के देखना होता है, ऐसे ही नेकेड आई से नहीं देखा जाता उसे। हम भी बोलते हैं ना कि सूर्य ग्रहण लगता है ऊपर मत देखो नहीं तो ये हो जाएगा, आँखें खराब हो जाएंगी। तो वो सारी चीज़ें अभी भी मतलब अगर देखिए तो हिंदू धर्म में ये सारी बिलीफ्स हैं ना कि सूर्य ग्रहण के दिन ये मत करिए वो मत करिए, तो ऐसा, अ, विज्ञान भी मानता है, साइंटिस्ट भी, साइंटिस्ट भी मानता है कि इस, इससे कुछ नेगेटिविटी तो आती ही है, क्योंकि उसकी कुछ ऐसी उस टाइम पे ऐसा कुछ फिनोमिना होता है जो हम, हमारे ऊपर इफेक्ट करता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, लेकिन ये इतना शुभ अशुभ नहीं होता जितना कि पहले के लोग मानते थे। During the period of solar eclipse, a large number of birds and animals get confused due to the, due to the untimely darkness that sets in. जैसे कि एक बार ऐसे हुआ था कि अचानक से क्या हुआ, हम लोग ऐसे बैठे थे और फिर क्या हुआ कि सन, मतलब कि सूर्य ग्रहण लगा था और धीरे धीरे क्या हुआ, ऐसे आते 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 थे मतलब कि एकदम से अंधेरा हो गया, ऐसा लगा कि पूरा रात हो गया, ठीक है। तो अब जो स-, अ, बर्ड्स हैं, जो, अ, एनिमल्स हैं, अब उनको थोड़ी पता है कि सूर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण, इतना तो उनके पास बेचारे वो तो नहीं जानते ये सारी चीज़ें। तो यहाँ पे वो लोग क्या हो जाते हैं, एकदम कंफ्यूज हो जाते हैं ऐसे अनटाइमली डार्कनेस। उनको तो पता है कि सुबह से लेके शाम तक उनको पता है, सुबह उनको निकलना है खाने पीने के लिए, फिर शाम को घर पे निकल जाना है, लेकिन अचानक से बीच में ही पूरी रात हो गई तो वो तो यहाँ पे कंफ्यूज हो जाएंगे। As this an, uh, is an event that does not suit their biological clock, तो यहाँ पे उनके लिए भी ये ठीक नहीं होता है। तो यहाँ पे जो उनका बायोलॉजिकल क्लॉक है कि उन्हें पता है सुबह से हमें खा पी के फिर शाम को हमें निकल जाना है अपने घर के लिए, तो यहाँ पे जो उनका रिस्पॉन्स होता है ये भी बहुत ही, ये बहुत अनयूजुअल होता है, क्योंकि वो भी एकदम से अजीब सा, अ, सोचने लगते हैं कि ये क्या हुआ, वो भी अजीब से रिएक्ट करने लगेंगे। अब तो इस टाइम में आप उन्हें ऑब्जर्व करो, देखो कि उनका क्या बर्ड और एनिमल्स का ऐसे इवेंट्स ऐसे टाइम पे उनका क्या, अ, रहता है रिस्पॉन्स, वो किस तरीके से कंफ्यूज रहते हैं, डिस्टर्ब हो जाते हैं, ये ऑब्जर्वेशन आपको करना है, ठीक है। ऑक्यूलेशन एंड ट्रांजिट, ऑक्यूलेशन और ट्रांजिट क्या होता है ये देख लेते हैं। ऑक्यूलेशन का मतलब क्या होता है, ब्लॉकेज, किसी चीज़ को ब्लॉक कर देना, मतलब बाधा डाल देना किसी चीज़ को। इस तरीके से आप सामने से आ जाओगे और यहाँ पे मैं मान लो कि हम यहाँ पे खड़े हैं, तो इस तरीके से ये अगर ये ब्लॉक कर दिया इस चीज़ को तो ये तो हम देख ही नहीं पाएंगे बिल्कुल, तो ये हो गया ब्लॉकेज।
Means occultation. Like eclipses some other specific conditions occur with reference to the sun and moon. तो मून और सन के साथ जो एक्लिप्सेस तो होते ही हैं, ग्रहण तो लगते ही हैं उनका, हमें कभी मून नहीं दिखता कभी सन नहीं दिखता, ये हमें पता है। लेकिन कुछ और भी इस, इसी तरीके से कोई और चीज़ें हैं, वो क्या है, these are called occultation and transit respectively. Occultation occurs with reference to the moon. Occultation किससे रिलेट करता है, किसके रेफरेंस में है, moon. Whereas the transit is associated with sun. मतलब कि यहाँ पे ऑक्यूलेशन का मतलब ये किससे रिलेटेड है, मून से। देखते हैं क्या है occultation. This is a typical event occurring in space. Space में ये सारी चीज़ें होंगी। द मून, अब स्पेस में होगा ना ये सारी चीज़ें, तो सब कुछ तो स्पेस में ही है, मून, अर्थ एंड सन सब कुछ। The moon revolves around the earth. Moon क्या करता है, अर्थ के चारों तरफ ये चक्कर लगा रहा होता है। ऐसे करते टाइम होता क्या है कि कोई uh, यहाँ पे देखिए, इट ऑब्स्क्योर, ऑब्स्क्योर का मतलब क्या होता है, धुंधला जाता है, मतलब कि डार्क हो जाता है कोई यहाँ पे प्लेनेट, मतलब कि ये जिस तरीके से इस तरीके से चक्कर काटता रहता है अर्थ का, कोई बीच में आ गया, कोई सेलेस्टियल बॉडीज बीच में आ गई, ठीक है, मान लीजिए कोई स्टार हुआ या प्लेनेट हुआ, इस तरह से बीच में आ गई, तो ये क्या हो जाता है, मून के पीछे ढक जाता है। So this is called occultation. मतलब उसने, मून ने क्या किया, उस प्लेनेट को ब्लॉक कर दिया, यहाँ पे है और यहाँ पे हम है मान लीजिए, तो इसने क्या किया, ये मून ने क्या किया, इसे ब्लॉक कर दिया, दूर से है अगर, फिर भी ये इसके पीछे आ गया तो ये तो ब्लॉक ही हो जाएगा ना, तो इसी को क्या बोलते हैं, ऑक्यूलेशन। उसके पीछे, मून के पीछे कुछ भी आ गया तो उसको बोलते हैं ऑक्यूलेशन, क्योंकि वो हाइड हो गया, वही होता है occultation. This is called occultation. The total solar eclipse is actually a kind of occultation. और ये जो Solar Eclipse है, ठीक है, जो टोटल Solar Eclipse है, ये भी एक तरीके का क्या होता है, ऑक्यूलेशन ही होता है। Solar occultation भी क्या होता है, एक तरीके से आ, मतलब जो Solar Eclipse होता है, जो सूर्य ग्रहण होता है, ये भी एक तरीके से, एक तरीके से क्या है, ऑक्यूलेशन ही है ना, ब्लॉकेज हो गया ना, ठीक है। During this the sun disc get hidden completely because of the moon. और इससे क्या होता है कि जो सन होता है यहाँ पे, वो पूरा का पूरा उसका जो डिस्क होता है, ये डिस्क ही है ना पूरा, ये पूरा का पूरा हिडन, हाइड हो जाता है completely because of the moon. ये हमें ऐसा दिखता है, ठीक है, हम अर्थ पे हैं और यहाँ पे मून है, मून ने क्या किया कि मान लीजिए मून की वजह से ये पूरा का पूरा हमें नहीं दिखता, मून के बाजू में ही ये आ गया और हम यहाँ से सामने खड़े होकर देख रहे हैं, तो हम तो देखेंगे कि ये तो पूरा सन ही ढक गया, और ये सन को सन के सामने चक्कर लगाते लगाते मून का, ये अर्थ का चक्कर लगा रहा है और चक्कर लगाते लगाते अर्थ सन के सामने आ गया मून, तो हमें बिल्कुल भी सन नहीं दिखेगा। अब ट्रांजिट क्या है वो देख लेते हैं। If an inner planet like Mercury or Venus comes in between in line of the Earth and the Sun, a transit occurs. तो जब इनर प्लेनेट, इनर प्लेनेट हमें पता है, आपने पढ़ा हुआ है सिक्स स्टैंडर्ड में, inner planet and outer planet क्या होता है। तो मर्क्यूरी और वीनस क्या है, इनर प्लेनेट है, अर्थ भी क्या है, इनर प्लेनेट है। तो इस तरीके से जब ये देखिए अलग अलग प्लैनेट्स क्या कर रहे हैं, सन के चारों तरफ चक्कर लगा रहे हैं। और मान लीजिए कि हम वीनस और यहाँ पे वीनस और मर्क्यूरी के बाद अर्थ आती है, तो फिर हम देख सकते हैं ना कि अर्थ के साइड में यहाँ पे जब इस तरह से मर्क्यूरी भी जब चक्कर काट रही है और वो सामने आ जाती है, तो मर्क्यूरी है छोटी है ना अर्थ से, तो वो हमें छोटा सा एक डॉट जैसा दिखता है सन पे इस तरीके से। अब ये पूरे मून को इस तरीके से कवर नहीं कर लेती, ठीक है। A small dot appears to move across the sun disk. Transit is a type of solar eclipse. तो ये भी क्या है, ये भी एक Solar Eclipse का एक टाइप ही है। मतलब कि देखो यहाँ पे इतना उसने ढक लिया सन का पार्ट, तो ये भी एक Solar Eclipse का टाइप ही है ट्रांजिट, क्योंकि यहाँ पे जो मर्क्यूरी है या वीनस है उसने इतने पार्ट में उसको थोड़ा सा अन, आ, यहाँ पे अंधेरा कर दिया, डार्कनेस कर दिया, तो ये भी एक टाइप ही है Solar Eclipse का। तो बहुत ही अच्छा है ये देखिए ट्रांजिट और ऑक्यूलेशन। तो ऑक्यूलेशन आपको याद रखना है कि ये मून के रेफरेंस में होता है, ट्रांजिट जो है ये सन के रेफरेंस में है। तो यहाँ पे हमारा ये लेसन कंप्लीट होता है। कोई भी डाउट रहे तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लीजिए। ओके।